आज हम स्ट्राइप समोसा या लहरिया समोसा बनाएंगे यह देखने में जितने टेंटिंग और खोबसुरत लगते हैं खाने में उतने ही मज़ेदार और टेस्टी होते हैं बच्चों को तो यह समोसे बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं और आये भी क्यों ना इन समोसों में उनकी पसंद देदा मेगी जो होती है इन नूडल स्ट्ट समोसों को नूडल समोसा या चाइनी समोसा भी कहा जाता है नौर्मली इन्हें नूडल्स और वेजिटेबल्स की स्टफिन से बनाया जाता है पर आज इस रेसिपी को और इजी करते वे हम इन्हें मैगी और वेजिटेबल से बनाएंगे रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, विडियो को लाइक और शेयर करें और बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें चाइनी समोसा बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका आठा लगाएंगे, के लिए हम लेंगे दो कप मैदा, एक टी स्पून अजवायन, एक टी स्पून नमक, इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब इसमें मोहिन डालेंगे, इसके लिए मैं चार टेबल स्पून डिफाइ लगा लेंगे, हमारा आठा लग गया है, इसे लगाने में मुझे आधे कप से थोड़ा सा जाधा पानी लगा है, आठे को ढखक कर 10-15 मिनिट के लिए छोड़ देंगे, आईए अब हम समोसे की स्टफिंग तयार कर लेते हैं, इसके लिए मैंने याँ दो पैकेट मैगी अब एक बाउल लेंगे, और इसमें मैगी स्पाइस मिक्स के दोनों पाउचिस डाल देंगे, समोसों को और चटपटा करने के लिए मैंने यहाँ मैगी मसालाय मैजिक का एक पाउच भी लिया है, इसे भी हम इन स्पाइस मिक्स में डाल देंगे, अगर आप समोसों को कम तो आप इसको आदा ही लें और अगर आपके पास मसालाय मैजिक का पैकेट नहीं है तो आप इसकी जगे लाल मिच का पाउडर भी डाल सकते हैं सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह हमारा स्टफिंग का स्पाइस मिक्स तयार हो गया है अब एक पैन में एक से दो टेबलस्पून तेल गर्म करेंगे रेसिपी में यूज किये गे सभी इंगिरीडियंट्स को मेजरिंग स्पून्स और कप से मेजर किया गया है तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें 1 पोर्थ कप बारी कटी हुई गाजर, बारी कटी हुई शिमला मिट्च और बारी कटी हुई पत्तागों भी डाल देंगे सभी सबजियों को लगबग आधे मिनिट तक पकाएंगे अब इसमें तयार करावा स्पाइस मिक्स डाल देंगे इसे भी मिक्स कर लेंगे और साथ ही इसमें डेर कप पानी डाल देंगे पानी हमें प्रिसक्राइब्ड अमाउंट का आदा ही लेना है क्योंकि चाइनी समोसे के लिए हमें मैगी खिली खिली चाहिए पानी में उबाल आने का इंतिजा नहीं करेंगे और इसमें नूदल्स अभी ही डाल देंगे नूदल्स को पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब पानी में एक कोईल आने देंगे जब पानी में उबाल आ जाए तो आज को कम कर देंगे और पानी तुछने तक इसे पकाएंगे देखे हमारी मैगी पक गई है इसका सारा पानी सूख गया है और इसका तेल भी छूटने लगा है ध्यान रखी अगर मैगी गीली रहेगी तो समोसे नरम बनेंगे इसलिए हमें स्टफिंग के लिए मैगी इसी तरह की बनानी है गैस बंद कर देंगे और मैगी को ठंडा होने देंगे मैगी बिलकुल ठंडी हो गई है इसे एक बार मिक्स कर लेंगे जिससे की चिपके हुए नूडल्स भी खिल जाएं इसे साइड में कर देते हैं और अब समोसे बनाना शुरू करते हैं आटे को एक बार अच्छे से मसल लेंगे और इसे छोटे छोटे पोर्शन में तोड लेंगे इतने आटे से लगबग 10-12 स्ट्राइप समोसे बनेंगे आटे का एक portion लेंगे और बाखी के हाटे को ढखका रख देंगे आटे की गोल लोई बना लेंगे और इसे बेलन से पतला बेल लेंगे आपको इसे perfect round circle देने की जरूरत नहीं है और नहीं इसे बेलने के लिए आपको तेल या सूखा आटा लेने की जरूरत है प्रोटी को सेंटर से equally cut कर लेंगे स्टाइट समोसा बनाने के लिए एक semi circle पर हम इस तरह से cuts लगाएंगे आपको ध्यान यह रखना है कि cuts किनारों से एक सेंटीमेटर छोड़ कर लगाएं और cuts को आपको एक एक सेंटीमेटर की दूरी पर लगाना है cuts लगे हुए portion पर हलका सा पानी लगाएंगे और दूसरे plain portion को उठा कर इस पर रख देंगे दोनों portions को हलका सा प्रेस कर देंगे जिससे कि यह आपस में चिपक जाएं किनारों पर हलका सा पानी लगा लेंगे और इन semi circles को धीरे से उठा कर इस तरह से कोन बना लेंगे joint को प्रेस कर लेंगे अब इस कोन में 2-3 चमच मैगी की stuffing डाल देंगे stuffing को दबा कर अच्छे से भल लेंगे अब किनारों पर पानी लगा कर समोसों को चिपका कर बन कर लेंगे लीजे हमारे stripe समोसा बन कर तयार है इसे plate में रख देंगे और इसी तरह से सभी समोसे तयार कर लेंगे समोसे तलने के लिए medium आज पर तेल गर्म कर लेंगे तेल का temperature चेक करने के लिए आटे का एक छोटा सा टुकड़ा तेल में डाल देंगे आटा धीरे धीरे उपर आना चाहिए मतलब हमारा तेल समोसे तलने के लिए तयार है गर्म तेल में धीरे से तीन के चार समोसे डाल देंगे चिस भी समोसे तलने के लिए तेल हलका गर्म होना चाहिए और गैस भी धीनी होनी चाहिए समोसों को golden brown होने तक तल लेंगे जब ये नीचे से golden हो जाएं तब इन्हें पलट कर दूसरी तरफ से भी तल लेंगे तले हुए समोसों को plate में निकाल लेंगे और इसी तरह से सभी समोसे तल लेंगे हमारे ला जवाब क्रिस्पी चाइनी स्ट्राइप समोसे या लहरिया समोसे बन कर तयार हैं गर्मा गरम समोसों को हरे धन्य की चट्नी या टमेटो कैचप के साथ सर्व करें आप इस रेसिपी को जरूर खाय करें और मुझे कॉमेंट करके पताएं आपको ये कैसी लगी